दोस्तों नमस्ते, आप सबका चैनल में स्वागत है। मैं Snehanshu Bhowmick आप सबका चैनल में स्वागत करता हूं। आज हम फिर से free kundli चार्ट रीडिंग को लेके आए हैं। जिनकी कुंडली 15 सितंबर से पहले पहले सिलेक्ट हो गई थी, उनमें से कई लोगों की कुंडली मैंने रीड करी थी एक ही वीडियो में, तो इस बार भी हम कई लोगों की रीडिंग करेंगे। इन रीडिंग में हम मल्टीपल जो रीडिंग करने वाले उसमें रिपीट कुंडलियों की भी करेंगे, जिन्होंने मल्टीपल टाइम्स मुझे रिक्वेस्ट भेजी है और सिलेक्ट नहीं कर पाया हूँ पहले कई बार, तो अब उनकी सिलेक्शन करके रीडिंग करने वाला हूँ। साइमल्टेनियसली एक चीज़ और बोल देता हूँ, जो लोग नए हैं वीडियो में और पहली बार देख रहे हैं उनको रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप भी अपनी free kundli चार्ट रीडिंग करवाना चाहते हैं तो मेरा नेक्स्ट राउंड थर्टी सितंबर तक का चल रहा है, तो तीस सितंबर से पहले पहले अगर आप भी अपनी रीडिंग करवाना चाहते हैं तो भेज दीजिए detail, date of birth, time, place, नाम, दो सवाल, और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये चीज़ सारा का सारा जो मैंने डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया उस पर व्हाट्सएप ड्रॉप कर दीजिए। पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कॉल कर सकते हैं, पर्सनल रीडिंग चार्जेबल रहती है। अब जिनकी कुंडलियाँ मैं रीड कर रहा हूँ उन लोगों की तो मैं कर रहा हूँ, जिनकी नहीं कर पा रहा हूँ उनको भी थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी एक और शायद वीडियो बने उसकी गारंटी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा वेट कर लीजिए, हो सकता है उनकी भी वीडियो बन जाए, क्योंकि इस बार बहुत सारी कुंडलियाँ आई थी मेरे पास। तो अभी सबसे पहले जो कुंडली है वो अभिषेक जी की है। इनके दो सवाल हैं जी कि करियर में कहाँ बनेगा, गवर्नमेंट जॉब में बनेगा या प्राइवेट जॉब में रहेगा, और दूसरा इनका सवाल है TANTRA नॉलेज के लिए उनको क्या करना चाहिए, TANTRA नॉलेज लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है अभिषेक जी, जी कि आपका आपकी जो आयु है वो अभी तीस प्लस है, थर्टी प्लस है। आपकी महादशा चल रही है राहु की जो दो हज़ार चौंतीस तक चलेगी, और आपकी राहु में अभी अंतर्दशा शनि की चल रही है जो दो हज़ार चौबीस के दसवें महीने तक रहेगी, दस दस तक रहेगी। उसके बाद शुक्र मरकरी की अंतर्दशा लगेगी, उस टाइम पे आप कोशिश कर सकते हैं, और अभी भी आप कोशिश कर सकते हैं गवर्नमेंट जॉब के लिए, क्योंकि शनि अपने पंचम शनि पाँचवें घर में बैठा हुआ है और दसवां नंबर शनि का ही होता है, तो अपने ही घर में बैठा है, सूर्य भी बैठा है और बुध भी बैठा है। तो यहाँ पे बैठे हुए तीनों प्लैनेट, पांचवें घर में बैठे हुए प्लैनेट अगर देखें तो तीसरे घर का मालिक और लगन का मालिक भी ज्ञान के घर में बैठा है और व्यय का मालिक भी ज्ञान के घर में बैठा है। तो अगर आप फॉरेन रिलेटेड भी कोई जॉब पकड़ना चाहते हैं, एजुकेशन रिलेटेड, तो भी आप कर सकते हैं। साइमल्टेनियसली अगर शनि दसवें घर में पाँचवें घर में बैठा है तो आपका नॉलेज, आप अपनी नॉलेज लेके आप गवर्नमेंट जॉब में आगे बढ़ सकते हैं अगर आप कोशिश करेंगे। मंगल आपके तीसरे घर में बैठा है और राहु की महादशा चल रही है। अगर राहु की महादशा चल रही है तो साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके से आप हो सकता है अपनी गवर्नमेंट जॉब के लिए मेहनत करें और आपको आपकी गवर्नमेंट जॉब मिल जाए। राहु की महादशा में अभी शनि की अंतर्दशा चल रही है तो एजुकेशन रिलेटेड अगर आप काम करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर पार्टनरशिप रिलेटेड भी कुछ काम करते हैं तो अच्छा रहेगा यहाँ पे देखा जाए तो। लेकिन मैं यही बोलूँगा जी, क्योंकि गुरु गुरु पहले घर में बैठे तो लगन में बैठा हुआ गुरु ज्ञानी बनाता है काफ़ी हद तक इंसान को, और बुध की राशि में बैठे हैं तो खास उतना उतना बनता नहीं है, लेकिन ठीक ठाक चलेगा, इतना बुरा नहीं रहेगा। तो कोशिश ये कर सकते हैं आप गवर्नमेंट जॉब के लिए। आपका अभी टाइम चल रहा है, राहु तीसरे घर में बैठे हुए मेहनत करवाया, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अगर आप बैठेंगे तो अच्छा रिजल्ट देगा, क्योंकि मंगल तीसरे घर का मालिक होकर दसवें घर में बैठा है और आठवें घर का मालिक होकर दसवें घर में बैठा है, तो कर्म भाव में बैठा हुआ मंगल कॉम्पिटिटिव मेहनत करवाएगा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिलाएंगे देंगे तो अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उस टाइम पे आपको अच्छा ग्रोथ मिलने के चांसेस बनते हैं। अगर राहु की अंतर्दशा महादशा में मंगल की अंतर्दशा या लग जाए तो आप लोग आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर लग चुकी है तो तो दिक्कत है, शायद नहीं लगे क्योंकि अभी शनि की चली है, बुध की चलेगी, बुध के बाद मेरे हिसाब से केतु चलेगा, केतु के बाद आपका ये सिलसिला चलता रहेगा, क्योंकि जुपिटर राहु के बाद जुपिटर लगा होगा। तो सबसे लास्ट में जब दूसरे ये 2034 है ना, तो 2034 के आसपास भी तक आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन तब तक शायद गवर्नमेंट जॉब की आयु निकल जाती है। तो आप गवर्नमेंट जॉब के लिए अभी से ट्राई कर सकते हैं। शनि का समय अच्छा चलेगा, मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि बुध यहाँ पर, राहु यहाँ पे तीसरे घर में बैठे हैं, तो जो चाहे वैसे भी करके जैसे भी करके आप मेहनत करिए, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। आपको यहाँ पे राहु और की महादशा में शनि और उसके बाद बुध, बुध की महा चौबीस के बाद भी आप ट्राई कर सकते हैं। बुध की महादशा लगन की है और कर्मेश होके बुध यहाँ बैठे तो नॉलेज रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं, एजुकेशन रिलेटेड में टीचिंग में अगर जाना चाहते हैं तो आपको गवर्नमेंट जॉब जरूर मिलेगी अगर आप करेंगे। प्राइवेट में भी अच्छा रहेगा, लेकिन अगर आप चांस लेना चाहें तो ले सकते हैं, आपको अच्छी फ़ायदा अच्छा फ़ायदा मिलेगा। अब बात आती है तंत्र विद्या को लेके। देखिए अगर आप तंत्र विद्या को लेके बात करें तो कर्मेश का अष्टमेश होके कर्मेश के घर में मंगल बैठा हुआ है, तो उग्र भाव है आपका थोड़ा सा कर्म को लेके रिलेट करें तो। राहु तीसरे घर में बैठा है तो साम दाम दंड भेद कुछ भी इस्तेमाल करेगा, और तीसरे घर का राहु काफ़ी पावरफुल हो जाता है, मतलब जैसे भी करके अपना काम निकाल लेता है। और मंगल के घर में बैठा है तो काफ़ी स्ट्रांग बन जाता है यहाँ पे देखा जाए तो। अगर दृष्टि की बात करी जाए तो पंचम दृष्टि पड़ रही है शायद, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, नहीं यहाँ पंचम दृष्टि पड़ रही है, आठवीं नवम ज्ञान के भाव में पड़ रही है, तो छठा दृष्टि भी यहाँ पे पड़ रहा है। तो राहु यहाँ पे आपको हो सकता है अगर आप अपनी साधना तंत्र विद्या की साधना अच्छे कार्यों के लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं, अगर मोक्ष का आपका रीज़न है, क्योंकि केतु पंचम नवम घर में गया था, बैठा है, ज्ञान के भाव में बैठा है और लगन को देख रहा है। नवम भाव में केतु जो बैठता है वो आइसोलेशन के तौर पर और स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेके जाता है। तो तंत्र विद्या के थ्रू हो सकता है राहु अभी तीसरे घर में बैठा है तो ये अपने तरीके से राहु का जो एक मैलेफिक इफेक्ट है उस कारणवश आपको तंत्र विद्या की तरफ खींच रहा है, हो सकता है। और मंगल आपका तीसरे आठवें घर का मालिक होके भी तीसरे दसवें घर में बैठा है तो शायद इस वजह से भी। और गुरु की नॉलेज है, गुरु भी नवम के अगर देखा जाए तो गुरु पंचम, गुरु की दृष्टि बहुत अच्छी है, पांचवें घर में पड़ी है, सप्तम घर में पड़ी है, अपने ही घर में पड़ रही है और नवम की दृष्टि पड़ रही है। तो यहाँ पे गुरु ज्ञान की तरफ काफ़ी सोर्स दिखा रहा है। तो तीस आयु, तीस वर्ष की आयु में आपको काफ़ी सारा ज्ञान तो ज़रूर मिल रखा होगा, आया होगा, क्योंकि दो हज़ार छब्बीस सोलह से ये महादशा चली है, लेकिन उससे पहले गुरु की महादशा चली होगी।
और गुरु बाद बीच बीच में आके ज्ञान जरूर दिए, लगन में बैठ के ज्ञान ज़रूर दे रहा है। आपको नॉलेज बहुत है, तो आपको अगर अपनी नॉलेज का इस्तेमाल, अपनी पर्सनैलिटी का इस्तेमाल अगर गुड डीड्स के लिए साधना के तौर पे लेके जाते हैं तंत्र मंत्रों को तो अच्छा रहेगा। अगर आप इसको, क्योंकि राहु की अंतर्दशा ख़त्म होते ही, महादशा ख़त्म होते ही ये जो फीलिंग है, और या तो हो सकता है ये जो आप अगर तंत्र विद्या से कुछ भी अगर नॉलेज गेन करेंगे और उसका अगर अपने पर्सनैलिटी पर इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि राहु यहाँ बैठा हुआ साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल करता है, जो इंसान अपनी चाहत के तौर पर चला जाता है, तो उस अगर वैसा इस्तेमाल करेंगे तो इसका अंत आते आते में आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो कोशिश यही रहेगी कि अगर तंत्र विद्या आप कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, डीपर नॉलेज ले सकते हैं, एग्रेसिव नॉलेज ले सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन यही है कि क्या वो पर्सनल अपने फ़ायदे के लिए ले रहे हैं या जनता के फ़ायदे के लिए ले रहे हैं। tantric हो जाना हो जाना बुरी बात नहीं होती, लेकिन उसके उस तंत्र का इस्तेमाल मोक्ष के लिए किया जाता हो या अच्छे कार्यों के लिए किया जाए तो बेहतर रहेगा। बाकी आप अपने बारे में बेहतर समझते हैं, आप अपना चॉइस खुद कर सकते हैं। गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब में ये बोलूँगा, गवर्नमेंट जॉब की अगर आयु बची है, जो जो गवर्नमेंट जॉब की फील्ड है तो कोशिश कर लीजिए, मेरे हिसाब से मिल जानी चाहिए। अभी राहु में शनि चल रहा है और उसके बाद मरकरी चलेगा, 2024 के बाद मरकरी भी चलेगा, उस टाइम पे भी बेनिफिट मिलेगा क्योंकि कर्मेश और लग्नेश होके चलेगा। बाकी अगर नहीं मिलती तो प्राइवेट जॉब भी आपको अच्छी मिलेगी, कोई दिक्कत नहीं है। मून की भी दृष्टि अच्छी पड़ रही है तो आप किसी भी फील्ड में आप जा सकते हैं। फॉरेन में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, फॉरेन रिलेटेड जॉब्स में भी, गवर्नमेंट जॉब्स में भी आप अप्लाई कर सकते हैं, इवन बिजनेस में भी आप कर सकते हैं। तो आपके लिए काफ़ी सारा ओपन है क्योंकि लग्नेश होके, सप्तमेश होके लगन में बैठा है तो जनता रिलेटेड काम आप पॉलिटिक्स रिलेटेड काम कर सकते हैं। और जैसे आप कह रहे हैं तंत्र विद्या और इन सब चीज़ों में astrology रिलेटेड काम भी आप कर सकते हैं। तो बहरहाल ये मेरा रीडिंग था, लेकिन आप इन द एंड स्पिरिचुअलिटी की तरफ ज़्यादा ध्यान दें तो बेहतर रहेगा। तो अभिषेक जी, ये मेरी आपकी रिगार्डिंग रीडिंग थी, आपको अगर अच्छा लगा तो ठीक, बाकी थैंक यू. अब दूसरी रीडिंग है पिंकी जी की। पिंकी जी की कुंडली, ये रिपीट कुंडली है, मल्टीपल टाइम्स इन्होंने मुझे रिक्वेस्ट भेजी है, तो ये रीडिंग मैं ले रहा हूँ इसलिए पिंकी जी की। आ, पिंकी जी के साथ, पिंकी जी के दो सवाल है, मैरिज टाइम और रेमेडीज़, मतलब शादी अगर होगी तो टाइम कब कब होगा और रेमेडीज़ क्या होनी चाहिए अगर जल्दी शादी कराने के लिए, और हस्बैंड का नेचर कैसा होगा उसके बारे में, या हस्बैंड कैसे होंगे वो उसके बारे में बात करना चाह रही हैं, उसके बारे में जानना चाह रही हैं। पिंकी जी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जी कि लगन से तो आप MANGLIK नहीं है, लेकिन आप मून, अगर मून देखें तो ग्यारहवें घर में बैठा है और मून से आठ, आठ, आठवें घर में मंगल बैठा है, तो आपको MANGLIK कर देता है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपका लगन ही मंगल का है, मंगल आपका राशि, मतलब आपकी राशि का ओनर है, आपके लगन का ओनर है, माफ़ कीजिएगा, राशि का ओनर मून मतलब वर्गो है, मरकरी है। तो यहाँ पे मंगल आपको एक एग्रेसिव नेचर का बना रहा है और MANGLIK करने की वजह से शादी में आपको थोड़ा सा रुकावटें आ रही हैं। साइमल्टेनियसली मंगल अपने ही घर में बैठा है, छठे घर में बैठा है। छठे घर में बैठा हुआ मंगल यहाँ पे पावरफुल हो जाता है। सूर्य भी यहीं बैठे हुए हैं मेरे हिसाब से, हाँ जी, सूर्य भी यहीं बैठे हुए हैं, गुरु भी यहीं बैठे हैं, शनि भी यहाँ बैठे हैं। तो तीन प्लैनेट बहुत अच्छे होते हैं यहाँ पे जो बैठे हुए हैं, जो मंगल, सूर्य और शनि, क्योंकि तीनों मैलेफिक प्लैनेट्स होते हैं। गुरु यहाँ बैठे हुए कुछ खास अच्छा असर नहीं देते हैं, लेकिन गुरु शादी के कारक होते हैं और शुक्र शुक्र और मून शादी के कारक होते हैं। मतलब शादी के बाद हस्बैंड अगर होते हैं तो उसको गुरु के गुरु का दर्जा दिया गया है। राहु की महादशा चल रही है, राहु की महादशा 2026 तक चलेगी, उसके बाद गुरु जुपिटर की महादशा आएगी जो कि मेरे हिसाब से बेहतर होगी। राहु की महादशा के लिए शादी के लिए अगर हो देखा जाए तो बेहतर होगी, क्योंकि अगर देखा जाए तो गुरु पंचमेश होगा, पंचमेश हैं और धनेश हैं, तो कुटुंब के मालिक हैं और पांचवें घर के मालिक हैं, लेकिन छठे घर में बैठे हैं, राहु के घर में बैठे हैं, मित्र घर में बैठे हैं, राहु माफ़ कीजिएगा मंगल के घर में बैठे हैं, मित्र राशि में बैठे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे जुपिटर अच्छा फल नहीं देते हैं, लेकिन फिर भी राहु से बेहतर फल देने के चांसेस। हालांकि राहु भाग्य स्थान पे बैठा है, नवम घर में बैठा है, लेकिन नवम घर का राहु थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है, मन विचलित रखता है, काफ़ी चीज़ें, ज्ञान भी अपने थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है। अब उसका सवाल मैंने आपने पूछा नहीं तो मैं वो जवाब नहीं दे रहा हूँ क्योंकि लेंदी हो जाएगा। तो बात ये कर लेते हैं, शादी के रिगार्डिंग आपने पूछा तो राहु में अभी सूर्य की दशा चल रही है जो 2024 तक चलेगी, उसके बाद मून की चलेगी और फिर मंगल की चलेगी। मंगल की दशा में आप उम्मीद कर सकती हैं, मून की दशा में भी आप उम्मीद कर सकती हैं, लेकिन कोई भी अच्छा प्रोडक्टिव रिजल्ट यहाँ पर नहीं दे पाएगा। उसका रीज़न यही है कि मून की दशा में फिर भी आपको शायद चांसेस मिल जाए, क्योंकि आपके जो आपकी जो अच्छा टाइम था वो शुक्र की दशा थी। सूर्य से पहले शुक्र की दशा चली होगी, उस टाइम पे जो दशा चली है, अंतर्दशा जो चली है, उस टाइम पे आपकी शादी हो जाती तो बेहतर रहता, लेकिन राहु के कारण, राहु की महादशा के कारण शायद नहीं हो पाई है। क्योंकि अगर देखा जाए तो एक मिनट रुके, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, हाँ राहु की दृष्टि पड़ रही है शुक्र पे, इस कारणवश यहाँ पे राहु उस तरीके से रिजल्ट नहीं दे पा रहा है, शुक्र ने उस तरीके से रिजल्ट नहीं दिया है। शुक्र यहाँ देखा जाए तो उच्च का होकर बैठा हुआ है, तो लव अफेयर बॉयफ्रेंड वगैरह अगर बनाती हैं तो अच्छा रहेगा, लेकिन उनसे डिसअपॉइंटमेंट मिलेगी क्योंकि बुध यहाँ पे दूसरे नीच होकर बैठा हुआ है। तो शुक्र ऊंच का बैठा है, बुध यहाँ का नीच का बैठा है। बुध अगर देखे तो तीसरे घर का, आठवें घर का मालिक है और आय का मालिक होके बारहवें घर में, पाँच पाँचवें घर में बैठा है। हालांकि पाँचवें घर में बैठा हुआ कोई भी प्लैनेट खराब रिजल्ट नहीं देता है, चाहे राहु हो या बुध हो या शुक्र हो, लेकिन यहाँ पे क्या है जी कि अपने उसका जो कारक है वो जो एक देखा जाए अष्टमेश होके मारक है यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा सा तो उसका नेगेटिविटी देगा ना। और यहाँ पे चारों तीनों प्लैनेट अच्छे हैं। आप अगर कभी भी ज़िंदगी में कोई भी फाइट करती हैं उससे जीत के निकलेंगी। अगर आप कोई भी डेप्थ से रिलेटेड काम करते हैं या सोशल वर्क में जाती हैं या आप सर्विस क्लास में, सर्विस में, किसी सर्विस में, किसी भी सर्विस में, नर्सिंग सर्विस हो गया या वेलफेयर हो गया, क्या एनजीओ में काम कर रही हैं या कोई भी सर्विस क्लास में काम कर रही हैं, तो आपके लिए मतलब दूसरों की सेवा में अगर आपने अपनी ज़िंदगी लगाई है तो आपके लिए बहुत अच्छा है। यहाँ पे आपको अच्छा यहाँ से बेनिफिट मिलेगा। आपको अगर देखा जाए तो बारहवें घर का सेकंड हाउस का मालिक होकर यहाँ पे अगर जुपिटर बैठा है तो हो सकता है कुटुंब से थोड़ी दिक्कत हो, लेकिन मंगल के साथ बैठा है तो आप पे विपरीत राजयोग बना रहा है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे शादी को लेके प्रॉब्लम दे रहे हैं, क्योंकि शुक्र देखा जाए तो अच्छा है, क्योंकि दूसरा सप्तम हाउस का मालिक होके यहाँ पे पंचम घर में बैठा है तो शुक्र अच्छा है, लेकिन MANGLIK होने के कारण और लगन के कारण आपको यहाँ पे दिक्कत हो रही है शादी को लेके। आपका शादी का लॉर्ड अच्छा बैठा हुआ है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जहाँ बैठा वो लॉर्ड अच्छा उतना अच्छा नहीं बैठा हुआ। तो अगर आप चाहें तो रेमेडीज़ कर सकती हैं। जुपिटर, मंगल, शनि, सूर्य के जितने रेमेडीज़ हो वो सारे रेमेडीज़ करिए। मंगल की खासकर करिए। मंगलवार को जो जो उपाय कर सकते हैं, हनुमान चालीसा से लेके अगर आप सरसों का तेल दान दे सकते हैं तो दीजिए। अगर आप शनि के लिए उपाय करना चाहती हैं तो वो ही बोलूँगा जी कि शनिवार को, मंगलवार को जितना हो सके उतना पॉजिटिव रहने की कोशिश करिए। शिव की पूजा करिए, सोमवार को शिव की पूजा करिए और साइमल्टेनियसली सूर्य नमस्कार करिए। गुरु के लिए गुरुवार को भी कुछ ना कुछ आपको पी, पीली चीज़ों का दान और पीली चीज़ों का सेवन करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा, क्योंकि यहाँ पे फिर गुरु पॉजिटिव रहेगा और आपको अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तो कोशिश मैं यही बोलूँगा जी कि इन चार प्लैनेटों का अच्छा फ़ायदा करिए तो अच्छा वो करिए, डॉग फीड करिए, उससे शनि का भी अच्छा रहेगा और राहु की भी जो महादशा चल रही है उसमें भी आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा। हस्बैंड कैसे मिलेंगे? हस्बैंड अगर शादी हो जाती है तो काफ़ी अच्छे केयरिंग और सुंदर मिलेंगे, अच्छे नेचर के मिलेंगे, लेकिन MANGLIK होने के कारण और छठे घर में इतनी सारी प्लैनेट्स होने के कारण आपको हस्बैंड और रिलेशनशिप में जाने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। ये यहाँ पे हेल्थ इश्यूज लाने की कोशिश करें। अगर आप खुद देखें तो सप्तमेश का मालिक बारहवें घर में बैठा हुआ है। अगर आप अपने हस्बैंड का घर देखें तो ये आपके लगन से सातवां बन जाता है। उसका ओनर मतलब आपका जो आपसे शादी करके वो बारहवें घर मतलब उसको मोक्ष की रस घर पे बैठा हुआ है, तो उसके अगर कोई भी पंडित देखेगा तो उसको वहाँ यहाँ पे देख के बोलेगा कि डेट विश पे साइन अपना साइन कर रहे हो आप, तो ये पॉइंट आ जाता है। बुरा मत मानिएगा, लेकिन यहाँ पे थोड़ा टफ बनता है, तो काफ़ी सारा धर्म करना पड़ेगा। जो चाहे वो जितना चाहे जब चाहे उतना दान दीजिए, जैसे भी हो चाहे दान दीजिए, बिना उपेक्षा किए दान दीजिए, बिना कुछ रिजल्ट माने दान दीजिए, तो आपको अच्छा रहेगा। गुरु की जब महादशा लगेगी जो 2026 में लगेगी, मेरे हिसाब से उस टाइम पे बेहतर रिजल्ट मिलेंगे शादी को लेके, लेकिन अभी भी मिल सकते हैं, लेकिन कोशिश जारी रखनी पड़ेगी आपको। तो ये था मेरा रिजल्ट। मंगल, मंगल का उपाय ज़रूर कीजिए और मून का उपाय ज़रूर करिए और बाकी प्लैनेट्स का उपाय करिए और शिव जी की पूजा ज़रूर करिए और गॉडेस दुर्गा की पूजा करिए। गॉडेस दुर्गा या कोई भी गॉडेस अगर आप मानती हो तो उनकी पूजा ज़रूर करिए। ऐसी रेमेडीज़ करिए, ये इंपॉर्टेंट रेमेडीज़ है, इनको ज़रूर करिए। शिव की पूजा ज़रूर करिए, महामृत्युंजय का जाप करिए, ओम नमः शिवाय का जाप करिए और गॉडेस दुर्गा या माँ माँ कोई भी शक्ति, माँ शक्ति हो जो भी हो, आ, मतलब कोई भी फीमेल जो शक्ति है उसे हम फीमेल के तौर पे मानते हैं हमारे हिंदू कल्चर में, तो शक्ति जो है उसकी पूजा करिए, गॉडेस की पूजा करिए, जो आपको फेवर लगे बेहतर रिजल्ट देगा। और शनि जो मंगलवार शनिवार बाकी चीज़ें बृहस्पतिवार और सूर्य नमस्कार ये सब तो करना ही पड़ेगा, आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। बहरहाल ये था मेरी रीडिंग पिंकी जी आपके लिए। तीसरी रीडिंग, ये आखिरी रीडिंग है, ये भी रिपीट रीडिंग है, ये रिपीट रीडिंग है क्योंकि मल्टीपल टाइम्स इन्होंने मुझे भेजा था। आशुतोष जी की रीडिंग है, kaalsarp योग है आशुतोष जी आपके ऊपर, आपका ये kaalsarp योग बन रहा है यहाँ पे, क्योंकि अगर देखें तो राहु तीसरे घर में और केतु नवम घर में बैठा है और सारे प्लेनेट एक साइड बैठे हैं, देख रहे हैं आप, इधर कुछ भी नहीं है, खाली है, जीरो। तो आपका kaalsarp योग बन रहा है। और kaalsarp योग में आपने मुझसे सवाल पूछा सर गवर्नमेंट जॉब मिलेगी बैंकिंग सेक्टर में और जेमस्टोन कौन सा पहने? जेमस्टोन भाई साहब कोई सा ना पहने अभी तो बेहतर तो यही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे देखा जाए तो मंगल ग्यारहवें घर में है, अष्टम नहीं, जेमस्टोन आपके लिए कोई सा भी मैं सूटेबल नहीं देख पा रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी प्लेनेट आपके लिए सूटेबल नहीं बैठा है। आपका kaalsarp योग बनता है, kaalsarp योग बनने के कारण आपके घर में आपको डिसेप्शन के चांसेस मिल सकते हैं, दोस्तों से डिसेप्शन, डिसेप्शन मतलब धोखा, आप खुद काफ़ी एग्रेसिव हो सकते हैं, आपका नेचर एग्रेसिव हो सकता है, या आप जहाँ रहते हैं वहाँ पे वायलेंस बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो वो कोशिश यही है देखिए आप अपने को शांत रखें, अपने आप को पॉजिटिव रखें तो बेहतर रहेगा। यहाँ पे बुध बारहवें घर में बैठे हैं और गुरु बैठे हैं नवम घर में, तो अगर देखा जाए तो लेट देर सवेर ज़रूर बेनिफिट मिलेंगे, लेकिन आपको अपने आप को पॉजिटिव रखना पड़ेगा और कई सारे योग करने पड़ेंगे, क्योंकि अगर देखा जाए तो बुध राहु की महादशा चल रही है आपकी 2034 तक चलेगी, 2016 से चल रही है। राहु में अभी शनि चल रहे हैं जो कि बेहतर नहीं है, राहु में फिर बुध चलेंगे 2026 तक। तो ये सब चीज़ें आपको स्लो प्रो राहु की महादशा और वो भी kaalsarp योग में उतनी अच्छी नहीं मानी जाती है, उतनी बेहतर रिजल्ट नहीं देते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो ये है। तो अगर आप अभी पढ़ाई कर रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब में आप ट्राई कर, आप करना चाहते हो तो करिए, क्योंकि भाग्य का मालिक वैसे तो देखा जाए तो गुरु और वीनस नवम घर में बैठे हैं तो भाग्य का साथ जरूर मिलेगा, क्योंकि अगर नवम का अगर देखा जाए तो यहाँ पे दसवें शो के गुरु भाग्य स्थान में बैठे हैं तो आपके भाग्य से आपको नौकरी जरूर मिलेगी। और आय के घर में देखा जाए तो मंगल, सूर्य और शनि बैठे हुए हैं, तो ऐसे देखा जाए तो ग्यारहवें नवम का मालिक होकर शनि ग्यारहवें घर में बैठा है तो अपने भाग्य से आपकी इनकम भी बहुत होगी। और साइमल्टेनियस देखा जाए तो शनि और सूर्य बैठे हैं तो सूर्य अगर देखा जाए तो पंचम तीसरे घर का मतलब मेहनत करेंगे तो आय मिलेगी, और मंगल बैठे हुए हैं तो यहाँ पे देखा जाए तो मंगल पहले घर का मालिक है, यहाँ पे खुद ही के घर में आय, आय के इनकम का मालिक होकर इनकम के घर में बैठा हुआ है, तो बड़े भाई बहनों से भी आपको अच्छा बेनिफिट मिलने के चांसेस हैं।
लेकिन ये सारे बेनिफिट्स एक ही चीज़ की वजह से डिस्कनेक्ट हो रहे हैं, वो है kaal sarp dosh की वजह से। और ये kaal sarp dosh आपको काफ़ी सारा दिक्कत देगा, अभी राहु के समय में काफ़ी दिक्कत दे सकता है। वॉयलेंस से दूर रहिए, अगर वॉयलेंस सोसाइटी है उनसे दूर रहिए। बेहतर ये रहेगा जहां आप पैदा हुए हैं वहां से या जो आपके परिवार है उससे थोड़ा डिस्टेंस बना के रहें तो आपको अच्छा रहेगा। उनसे डिस्टेंस रहेंगे तो आपको बेनिफिट मिलेंगे। जेम स्टोन मैं कोई रिकमेंड नहीं करूंगा अभी, क्योंकि राहु बयालीस साल के बाद ही उसका असर ख़त्म होता है और यहाँ पे कोई भी प्लानट ऐसी जगह में नहीं बैठा है जिसको मैं पॉजिटिव मान लूँ, क्योंकि खुद ही योग कुंडली में kaal sarp dosh बना पड़ा है। अगर गवर्नमेंट जॉब करना चाहे कोशिश करते रहिए। अभी आपकी आयु पच्चीस साल की है, ट्वेंटी फाइव प्लस हैं आप। आपके लिए जेमस्टोन आप मेहनत करते रहिए, सोचिए मत जी कि मुझे क्या मिले, डिसअपॉइंटमेंट मिलती रहेगी लेकिन ग्रोथ भी मिलेगी। विश्वास रखिए, भगवान पे विश्वास रखिए, काम करते रहें, एग्रेसिव मत होइए। एग्रेशन में जाएंगे तो ये नेगेटिव असर देगा, जो काम कर रहे हैं उसमें आपको दिक्कत होगी। और एग्रेशन से दूर रहिए किसी भी चीज़ में, जहाँ सोसाइटी में, खुद में या अपने पड़ोस में कहीं पे भी अगर कुछ भी एग्रेशन है उस चीज़ को अवॉइड करिए। आपको किसी भी चीज़ में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। सांप को आपको दूध अगर आप फीड कर सकते हैं तो नाग पंचमी के दिन सांपों को दूध पिलाइए या शिव के मंदिर में जहाँ पे अगर सांप हो तो उनको फीड करिए। काली चीज़ों का दान करिए, जो भी चीज़ हो सकता है, ब्लैक चीज़ें हों, जो काली चीज़ें हों, मंगलवार शनिवार और को दान करिए। काले कुत्ते को फीड करिए, काले कुत्ते को खाना खिलाइए, ब्राउन कुत्ते को खाना खिलाइए, डेली बेसिस पे करिए। महामृत्युंजय का जाप करिए, जितना हो सके करिए, डेली बेसिस पे करिए, जितना कर पाए उतना करिए, जब फ्री हो तब करिए, तो आपको यहाँ पे अच्छा ग्रोथ मिलेगा, मेंटल पीस मिलेगी। नहीं तो लॉन्गेविटी में आपको मेंटल पीस मिलने में बहुत दिक्कत हो सकता। अभी आप ठीक हो लेकिन मुझे नहीं लगता, लेकिन अगर आप नहीं, अगर हैं तो अच्छी बात है, बेहतर है, लेकिन ये सब काम करिए। मुझे आपको डराने का कोई शौक नहीं है, I am really sorry अगर आपको लग रहा है जी कि मैं आपको डरा रहा हूँ, लेकिन ये कुंडली उस तरीके की कुंडली नहीं है जहाँ पे मैं ये बोल दूँ कि बेहतरीन कुंडली है। कुंडली अच्छी है, अगर ये योग नहीं होता तो। तो आपको रिक्वेस्ट करूंगा जी कि आप जितना हो सके जो चीज़ें बोला है उनको फॉलो अप करिए, बेहतर तरीके से डील करिए अपनी लाइफ को, तो आपका ज़िंदगी अच्छा रहेगा। जॉब आप ज़रूर कर सकते हैं, जो आपकी पसंद हो वो करिए, लेकिन कर्म बहुत करना पड़ेगा, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये था मेरा वीडियो रिगार्डिंग free kundli चार्ट। अगर आप भी चाहते हैं तो मैंने जैसे पहले बोला आप भी करवा सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए मेरे चैनल को और लाइक करिए। Thank you.